नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा। मैं Rakhi Sharma, आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, लेके हाजिर हूँ आप सबका मन पसंदीदा प्रोग्राम यादों का सफ़र, यादों को ताज़ा करता सफ़र। कहानियाँ सुनना किसे अच्छा नहीं लगता, हमें भी अच्छा लगता है और आपको भी, स्पेशली जब वो हो लाइफ स्टोरी हमारे फेवरेट फिल्मी पर्सनालिटी की। तो जनाब, यही तो है हमारा प्रोग्राम यादों का सफ़र, जिसमें हम यादें ताज़ा करते हैं, रियल लाइफ स्टोरी सुनते हैं हमारी फिल्मी पर्सनालिटीज़ की। तो आज जिस अदाकारा की, जिस नृत्यकी की हम बात करने जा रहे हैं, वो भारतीय सिनेमा की पहली आइटम गर्ल है। उन्होंने भारतीय सिनेमा को 500 से भी अधिक मूवीज़ दी। वो प्रख्यात नृत्यकी थी, फेमस डांसर थी, भारत की मशहूर डांसर। उनके डांस के बिना मूवी का सक्सेसफुल होना थोड़ा डाउटफुल लगता था। अगर उन्हें डांसिंग डॉल कहा जाए तो गलत नहीं है। खूबसूरत हुस्न की मलिका और डांसिंग की अभिनय प्रतिभा पर राज करने वाली ये अदाकारा है हमारी फेमस डांसर हेलन जी। जी जनाब, आज यादों का सफ़र में हम बातें करने जा रहे हैं हेलन जी के जीवन सफ़र के बारे में। भारत की मशहूर डांसर हेलन का नाम हेलन जेराग रिचर्डसन था। इनका जन्म 21 नवंबर 1938 में बर्मा में हुआ था। इनके पिता एंग्लो इंडियन थे तथा इनकी माता बर्मीज थी। बर्मा के योंगान इलाके में इनका जन्म हुआ, मगर इनकी आर्थिक हालात ठीक-ठाक थे क्योंकि वो समय भी अच्छा ना था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर का समय चल रहा था, जिसके कारण ज़िंदगी में, लाइफ में काफ़ी डिस्टर्बेंस थी और इसी दौरान ही इनके पिता की मृत्यु हो गई। मुश्किलें दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। अभी पिता की मृत्यु के सदमे से निकल नहीं पाई थी कि जापानियों के हमला करने के डर से बर्मा छोड़ के सब लोगों को हिंदुस्तान की ओर पैदल ही भागना पड़ा। काफिलों में लोग जाने लगे हिंदुस्तान की ओर, ना बदन पे कपड़े, ना खाने को रोटी। हालात बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण थे। गांव कोई भी रास्ते में आता, वहीं पे रुक के थोड़ा बहुत खाया जाता।
जब तक ब्रिटिश सेना से इनका संपर्क ना हुआ, इनकी हालत दयनीय थी। उसके बाद उनकी देखभाल की गई। डिब्रूगढ़ पहुंचते पहुंचते इनका काफिला आधा रह गया। काफ़ी लोग रास्ते में ही भूख के चलते मर गए। इसी दौरान इनकी माता भी प्रेग्नेंट थी, जिन्होंने इसी समय अपनी संतान को खो दिया। फिर वो डिब्रूगढ़ से कैलकाटा आकर सेटल हो गए। परिवार की आर्थिक तंगी के चलते उनकी माता ने नर्स का काम करना शुरू कर दिया। बड़ी मुश्किल से घर के खर्चे चला पाती थी, बच्चों का पालन पोषण कर पाती थी। हेलन जी के मन में हमेशा रहता था कि अगर उन्हें कुछ थोड़ा सा भी काम या नौकरी मिल जाए तो वो अपने परिवार की, अपनी माता की मदद कर सके। मगर किस्मत के रंग अलग ही होते हैं। उन्हें ये क्या पता था कि हेलन एक दिन भारतीय सिनेमा की मशहूर हस्ती बन जाएगी। हेलन एक ऐसा नाम बन जाएगा जिस पे पूरे भारतीय सिनेमा को गर्व होगा। जी जनाब, हेलन के फिल्मी सफ़र की शुरुआत हुई उस समय की फेमस डांसर तथा एक्ट्रेस कुकू के द्वारा। उन्होंने हेलन को कोरस डांसर का काम दिलवाया। यादों का सफ़र आज यादें ताज़ा कर रहा है हेलन जी की। हेलन जी सबके दिलों पे राज करती है, ये कहना गलत ना होगा। हर मूवी में जो डांस परफॉर्मेंस होती है या जो डांस नंबर होता है, सबका फेवरेट होता है, क्योंकि वो एक ऐसा डांस नंबर होता है जो लाइफ भर देता है मूवी में। ऐसा ही कुछ हेलन जी का भी था। तो जी हेलन जी की शुरुआत हुई मूवी शबिस्तान तथा आवारा से। उन्होंने फिल्मों में प्रवेश किया। इसी के साथ उनकी परफॉर्मेंस जब पसंद की जाने लगी तो उन्हें मूवीज़ में सोलो डांस की परफॉर्मेंस मिलने लगी। मूवीज़ जैसे कि अलिफ लैला तथा हूरे अरब में उन्होंने सोलो डांस परफॉर्मेंस दी और सोलो डांस परफॉर्मेंस देने पर उनको काफ़ी रिकॉग्निशन मिली, आइडेंटिटी मिली। और फिर क्या था, उनकी किस्मत पलटने लगी। उनके गोरे रंग, खूबसूरत चेहरे तथा डांस का जादू कुछ ऐसा चला कि लोग उनके दीवाने हो गए। तो हेलन जी की डिमांड बढ़ने लगी। तभी शक्ति सामंत जी की मूवी आई हावड़ा ब्रिज। उसमें एक गीत था जिसे गीता दत्त जी ने गाया था। गीत था मेरा नाम चिन चिन चू।
बिल्कुल जनाब, इस गीत को हम आज भी बहुत अच्छे से जानते हैं, गाते हैं और इस गीत पे थिरकते भी हैं। इस गीत की पिक्चराइजेशन करी गई थी हेलन जी से। हेलन जी के डांस ने इस गीत को काफ़ी पॉपुलर कर दिया। पचास और साठ का दशक कुछ ऐसा था कि हेलन का डांस काफ़ी माना जाने लगा, काफ़ी पसंद किया जाने लगा। शुरुआत तो उनकी गीता दत्त जी की आवाज़ से हुई थी, लेकिन उसके बाद आशा भोंसले जी ने अपनी आवाज़ दी। ये वो दशक था जब आशा भोंसले जी ज़्यादा से ज़्यादा कैबरे सॉन्ग्स गाया करती थी। तो उसमें जब भी वो कैबरे सॉन्ग होता था तो डांसर होती थी हेलन जी। आशा भोसले की आवाज़ और हेलन के डांस की मस्ती कुछ इस कदर चढ़ गई थी कि हर कोई निर्माता, हर कोई प्रोड्यूसर हेलन जी को अपने आइटम नंबर के लिए, मूवी के आइटम नंबर के लिए साइन करता जा रहा था। ये वही हेलन थी जो एक समय खाने के लिए भी तरस रही थी और अभी हेलन जी पूरी इंडस्ट्री पे राज कर रहे थे। यादों का सफ़र हेलन जी के साथ। हेलन जी फेमस डांसर होने के साथ साथ, खूबसूरती की मलिका होने के साथ साथ एक अच्छी अभिनेत्री भी थी। ये उन्होंने प्रूव किया अपने फिल्मी करियर में, जब उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेट किया गया। फिल्म थी गुमनाम। जज्बाती रोल था, मगर हेलन जी ने उसको बहुत ही खूबसूरती से निभाया। ये एक तरह से चैलेंज था हेलन जी के लिए, क्योंकि उनकी फील्ड बिल्कुल अलग थी डांस की, कैबरे डांस की। मगर जब बात एक्टिंग की आई तो उन्होंने अपने को प्रूव किया और खड़ी हो गई फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट नॉमिनेटेड सपोर्टिंग एक्ट्रेस के रूप में। इसके साथ ही एक और शक्ति सामंत जी की मूवी आई और महेश भट्ट की मूवी आई लहू के दो रंग, जिसमें इन्होंने गज़ब की परफॉर्मेंस दी। आशा भोंसले तथा गीता दत्त जी के साथ साथ हेलन जी खुशकिस्मत थी कि उनके लिए लता मंगेशकर जी भी गाने को तैयार हो गई। मूवी थी शक्ति सामंत की मूवी इंतकाम। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने लता मंगेशकर जी की किसी तरह मिन्नत करके उन्हें मनाया कि आप इस फिल्म में हेलन को आवाज़ दें, और उसकी आवाज़ से, लता दी की आवाज़ से जब वो गीत सजा तो वहाँ का सुपर डुपर हिट गीत हो गया। तो जनाब, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम फिल्मी सफ़र के साथ साथ निजी ज़िंदगी के बारे में भी बताते हैं हमारे फेमस हीरो हीरोइंस की। तो जी आज हेलन जी की भी हम निजी ज़िंदगी के बारे में आपको रूबरू कराएंगे।
अभी तक हमने जाना हेलन जी के फिल्मी सफ़र के बारे में, उनके डांसिंग टैलेंट के साथ साथ एक अच्छी एक्ट्रेस के रूप में उनको जाना। अभी हम बताएंगे आपको उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में। अगर बात की जाए उनकी पर्सनल लाइफ की, तो हेलन जी अपनी पर्सनल लाइफ में उनका उस समय के फेमस डायरेक्टर पी एन अरोड़ा के साथ काफ़ी गहरा रिश्ता रहा। ये रिश्ता काफ़ी लंबा चला, मगर जब देखा कि ये रिश्ता कहीं दिशा नहीं पकड़ रहा तो हेलन जी ने इस रिश्ते पे विराम लगा दिया और आगे बढ़ गई। आगे जाकर उन्होंने जावेद सलीम की जोड़ी, फेमस जोड़ी में से सलीम खान के साथ शादी कर ली। सलीम खान पहले से ही शादीशुदा थे। उनकी बीवी सलमा, बेटा सलमान, अरबाज, सोहेल तथा बेटी अलवीरा उस परिवार में पहले से ही थे। हेलन जी जाके उस परिवार में घुल मिल गई। इन्होंने अपनी शादी के बाद बेटी अर्पिता को गोद लिया। बहुत ही खुशहाल परिवार माना जाता है, सब में बेहद मोहब्बत है। यहाँ तक कि हेलन जी ने अपने बेटे सलमान के साथ खामोशी द म्यूज़िकल और हम दिल दे चुके सनम में भी काम किया, अपनी परफॉर्मेंस दी। जल्द ही हेलन जी ने फिल्मी दुनिया से संन्यास लेने का भी फैसला कर लिया। तकरीबन 1983 के दौरान उन्होंने फिल्मों से दूरी बनानी शुरू कर दी और अपने परिवार में ही रुझ गई। मगर गुजरे दिनों को याद करते हुए हेलन जी हमेशा यही कहती हैं कि उन्होंने जितनी देर भी फिल्म इंडस्ट्री में काम किया, बहुत ही खूबसूरत सफ़र रहा और वो शूटिंग पे कभी भी लेट पहुंचना पसंद नहीं करती थी, हमेशा समय पे जाना उन्हें पसंद होता था। अगर बात की जाए हेलन जी की, तो हेलन जी हमारे फिल्मी, हमारे भारतीय फिल्मी सिनेमा की पहली आइटम गर्ल है। उन्होंने बताया कि आइटम डांस क्या होता है, फिल्म में जान डालना क्या होता है। अपने डांस से जब उनके कदम थिरकते थे डांस के लिए तो सबकी आंखें खड़ी की खड़ी रह जाती थी। उनकी खूबसूरत आंखों की मूवमेंट, उनकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी, आज भी कई डांसर्स उन्हें फॉलो करने की कोशिश करते हैं। मगर जब नाम आता है कैबरे डांसर का, तो हेलन जी जीती जागती मिसाल हैं हमारे भारतीय सिनेमा की। गर्व है हमें हेलन जी पर, उनकी अभिनय प्रतिभा पर और बहुत ही अच्छी फिल्में देने पर। आशा करती हूँ आपको हमारा आज का एपिसोड यादों का सफ़र मशहूर डांसर हेलन जी को समर्पित पसंद आया होगा।
जल्द मिलेंगे यादों के सफ़र के नेक्स्ट एपिसोड में एक नई दास्तां और एक नए किरदार के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त और किसी भी इन्फो के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं info@JusBroadcasting.com पे। खूब सारा प्यार और ढेर सारा इंतज़ार। धन्यवाद।